आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस मेश जयदा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी फुटी इंडेक्स में 1.1.2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद 1.01.2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था lockdown में जब lowest point पर market थी तभी 23rd March को share price थी और index था और अभी share price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए एक लंबी यवदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो जब market में बड़ा फोल आता है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले तीन जैसा ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले चार हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये share nifty से better है या नहीं यानि कि पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपे इस share में invest किये 6 साल बाद इस share में invest किये हुए 1 लाग रुपे हो गए March में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपे nifty 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन वह 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में उस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और अभी की वेल्यू है फर्स्ट पॉइंट में निफ्टी जीत गया सेकंड पॉइंट में निफ्टी जीत गया थर्ड पॉइंट में निफ्टी जीत गया एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी 2020 में किसका परफॉर्मस बेटर रहा ये शेर का या निफ्टी का ये है पिछले एक महिने का रिटर्न ये है दो महिने का रिटर्न ये है तीन महिने का रिटर्न ये है छे महिने का रिटर्न और ये है पिछले नव महिने का रिटर्न टैंक्यू